हाय एवरीवन, हम Class 12 के modern trends in Indian art के अंडर sculpture की सीरीज़ कर रहे हैं। हम ऑलरेडी ग्राफिक प्रिंट्स और पेंटिंग्स पढ़ चुके हैं और sculpture में हमने अभी तक ट्रायम्फ ऑफ लेबर करा है। सो, आज हम एक और बहुत इंपॉर्टेंट sculpture करने जा रहे हैं, वो है Santhal Family. इसके आर्टिस्ट हैं Ramkinkar Baij. टाइम पीरियड है 1938, मीडियम है सीमेंट एंड कंक्रीट, या आप सीमेंट सैंड एंड ग्रेवल भी लिख सकते हैं। कलेक्शन कला भवन शांति निकेतन। सो ये फाइव पॉइंट्स आपको लर्न करने हैं अच्छे से। And now little bit about the artist. Ramkinkar Baij was one of the pioneer of the modern Indian sculpture. इनका जन्म 1910 में बंकुरा के एक गरीब परिवार में हुआ जो कि वेस्ट बंगाल में है। ये सेल्फ टॉट आर्टिस्ट थे। इन्होंने बाद में कला भवन शांति निकेतन में एडमिशन ली और नंदलाल बोस के शिष्य बने। और इनके sculptures में ना एक खास बात क्या थी कि एक इनोवेशन थी, एक नयापन था, चाहे वो थीम में हो या मटेरियल में हो, एक अलग ही एक्सप्रेशन था। कैरेक्टर्स को बहुत अच्छे से पकड़ना, एक होता है आउटर फॉर्म, एक होता है इनर फीलिंग। सो वो दोनों तरह की फीलिंग्स को बहुत अच्छे से पकड़ते थे अपने sculptures में, और एक मूवमेंट और एनर्जी थी इनके काम में, उनका अलग ही स्टाइल था। जैसे मैंने कहा ना कि वो एक गरीब गरीब परिवार को बिलोंग करते थे, तो उनके लिए महंगा मटेरियल यूज़ करना मुश्किल था। सो वो जो भी लोकल अवेलेबल होता था उससे sculptures बनाते थे, जैसे सैंड हुआ, सीमेंट, कंक्रीट या रेड ग्रेवल, मतलब कंकड़ जो होते हैं, लाल पत्थर जो हम छोटे छोटे कंकड़ की बात करें। सो अब आते हैं सब्जेक्ट मैटर पर। सब्जेक्ट मैटर में जैसे बच्चा आप sculpture देख पा रहे हो, ये एक फ्री स्टैंडिंग आउटडोर sculpture है और मतलब राउंड sculpture आप इसे कह सकते हैं। वो ये वो sculpture होता है जिसको आप चारों तरफ से घूम के देख सकते हो, और ये ओपन में है, आउटडोर में। इसमें एक tribal peasant family, एक संथाल परिवार को दिखाया गया है। वो परिवार जो गरीब है और काम की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट हो रहा है। सो ये उस जर्नी का एक पार्ट है ये sculpture. अब आए डिस्क्रिप्शन पे या कॉम्पोजिशनल अरेंजमेंट। इस sculpture में संथाल परिवार के चार सदस्यों को दिखाया है। अब कौन-कौन आप देखें तो एक father, mother and two children और एक डॉग भी खैर साथ में चल रहा है। अब आदमी की पोजीशन अगर आप देखें तो आदमी एक बहंगी अपने कंधों पर लेके चल रहा है। बहंगी होती है कि जैसे एक बांस के डंडे या लकड़ी के डंडे के दोनों तरफ अगर आप टोकरी लगा दें, आपने देखा भी होगा, खैर इसमें दिख भी रहा है, और जब दोनों तरफ टोकरी लगा दी जाती है जिस पर हम सामान लादते हैं, सो वो बहंगी उस तरह की अपने कंधे पर लटकाए हुए है और इसी बहंगी में पीछे की टोकरी में सामान रखा है और आगे वाली टोकरी में जो फ्रंट साइड पे है उसमें एक छोटे से बच्चे को बड़े प्यार से बिठाया गया है।
उसके पीछे उसकी बीवी चल रही है, हल्का सा थोड़ा सा उसके पीछे, एंड uh, उसके सिर पर, मतलब उस बीवी ने अपने सिर के ऊपर थोड़ा बहुत सामान लगा रखा है जैसे, और उसकी साइड में एक बच्चा है उसने पकड़ रखा है, और साथ में एक डॉग को चलते हुए दिखाया है। इसमें उस परिवार को बनाया गया है जो ज़रूरत के बहुत कम सामान को लेकर चलते हुए दिखाया है, जैसे एक बहुत मामूली सा सामान किसी के पास जो हो सकता है वो दिखाया है। सो ये क्लियरली विजिबल होता है कि ये गरीब परिवार है। जिस तरह के इनके चिपके हुए कपड़े दिखाए हैं, बहुत ही कम लगेज है। आदमी ने सिर के ऊपर एक गमछा बांधा है, औरत ने अपने सिर के ऊपर एक टोकरी में एक मैट रखा हुआ है गोल करके, वो आपको टेक्सचर से दिख रहा होगा। और ख़ास बात, इस sculpture को ना लो पेडेस्टल पे बनाया, अगर आप देख पा रहे हैं, क्योंकि ये फील कराने के लिए कि हम भी इसी का ही एक हिस्सा हैं, as if we are the part of the same space. So, uh, और इसका एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि इस sculpture को फर्स्ट पब्लिक modern sculpture भी माना जाता है। ठीक है जी। सो, आर्टिस्ट ने ऑब्वियसली ट्रेडिशनल मीडियम जो यूज़ किए जाते थे उस वक्त वो नहीं करे, जैसे मैंने कहा कि वो मार्बल, वुड, स्टोन इनको अवॉइड करते थे। He preferred cement, the symbol of modernisation. उन्होंने इस sculpture को भी आप देखिए सीमेंट में बनाया है, सीमेंट एंड कंक्रीट जो हमने मीडियम में भी डिस्कस किया था। And this sculpture is iconic because it gave a dignity and grace to the common people. So उस लिहाज से अगर हम इस sculpture को देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके इसके सब्जेक्ट मैटर को अच्छे से कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन तो खैर बहुत सिंपल है, जैसे मैंने बताया कि चार लोग हैं, किस किस तरह से उनका बॉडी बनाई गई है। और एक आप बहुत ध्यान से एक चीज़ को देखें कि जैसे सीमेंट एंड कंक्रीट या हम कहें कि ग्रेवल जो कंकड़ बीच में डाल के इसका रफ बॉडी टेक्सचर्ड बनाई गई है, तो वो भी एक सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस रखती है। मतलब बहुत स्मूथ समतल ऐसा कुछ इनकी स्किन नहीं दिखाई गई है इस sculpture में, और ये बहुत अच्छा कंट्रास्ट दे रही है एक इन्वायरमेंट के साथ। आप देखिए पीछे खुला इन्वायरमेंट है और उसके बीच में ये टेक्सचर्ड बॉडीज़ और उसके ऊपर थीम देखें, और ये बहुत लंबी फिगर्स बनाई गई हैं, नॉर्मल Human लाइफ से लंबी बनाया गया है इस sculpture को। अब जल्दी से Human life वैल्यू इस sculpture की देख लें। So first human life value जो हम निकाल सकते हैं इसमें से वो है family values of togetherness and unity. मतलब हमें ये शिक्षा मिलती है कि चाहे हालात जो भी हों, एक परिवार की एकता ही उसकी स्ट्रेंथ है।
एंड सेकेंड ऑब्वियसली देखें कि care, love and affection of parents towards their children. अब जैसे जिस भी हालात में है उन्होंने वो छोटे से बच्चे को बड़े प्यार से उस बैंगी में, उस टोकरी में बैठे दिखाया है और दूसरे प्यार को, दूसरे बच्चे को माँ अपने हाथ से पकड़कर लेके अपने साथ चल रही है। सो ये एक वैल्यू भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। So this is all about the Santhal family.